जय श्री कृष्णा दोस्तों B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, जब भी कोई महिला देखिए गर्भवती होती है तो यह जिज्ञासा अवश्य रहती है कि मेरी होने वाली जो संतान है वो एक लड़का होगा या लड़की होगी। दोस्तों, अगर आप में भी बहुत अधिक जिज्ञासा है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, बहुत ही खास होने वाला है। तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर गर्भ में लड़का होता है तो उसकी मूवमेंट किस साइड होती है और किस तरफ आपको ज़्यादातर उसकी जो मूवमेंट है वो होती है और किस महीने से वो मूवमेंट करना शुरू करता है। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको जो जानकारी दे रहे हैं, देखिए हमारे बड़े बुजुर्गों के आधार पर दे रहे हैं, साथ ही हमारे शास्त्रों में, ग्रंथों में भी ये उल्लेख मिलता है कि जब गर्भ में लड़का होता है तो वो किस तरफ रहता है। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है, अगर आप गर्भवती हैं और आपकी मतलब फर्स्ट या सेकंड प्रेगनेंसी है तो आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे। अगर आपके घर में लड़की होती है तो वो देखिए जो हलचल है वो जल्दी शुरू करती है। अगर आपको तीसरे चौथे महीने से ही अपने बच्चे की जो मूवमेंट है वो फील होने लग गई है, यानी उसकी जो हलचल है आपको फील होने लग गई है, उस जो हाथ पैर चलाता है बच्चा, अगर वो आप महसूस करने लग गए हैं तो ये लक्षण देखिए बेटी होने का माना जाता है। वहीं पर अगर गर्भ में लड़का होता है तो वो देखिए चौथे महीने के बाद यानी पाँचवें महीने से उसकी जो हलचल है वो शुरू होती है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जो लड़कियां होती हैं वो बहुत ज़्यादा चंचल होती हैं तो वो हलचल पहले शुरू कर देती हैं, और वहीं जब घर में लड़का होता है तो वो देरी से हलचल करना शुरू करता है, यानी वो देरी से हाथ पैर चलाना शुरू करता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपको अपने बच्चे की जो मूवमेंट है, उसकी जो हलचल है, अगर अपने राइट की तरफ यानी दाहिनी तरफ, टमी का जो एरिया है वो दाहिनी तरफ आपको उसकी जो मूवमेंट है ज़्यादातर फील होती है, यानी उसकी जो हलचल है आपको उसी साइड ज़्यादातर महसूस होती है, तो ये लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपको अपने बच्चे की जो मूवमेंट है अगर लेफ्ट की तरफ यानी बाईं की तरफ अगर आपको ज़्यादा फील होती है तो ये लक्षण देखिए लड़की होने का माना जाता है। और हमारे शास्त्रों में भी कई जगह पर ये वर्णन मिलता है कि जो लड़का है वो हमेशा दाईं तरफ रहता है। दोस्तों, अगला लक्षण है, अगर आपको देखे छठे सातवें महीने से अगर अपने बच्चे की जो मूवमेंट है, उसकी जो फीलिंग है नाभि के नीचे वाले हिस्से में महसूस होने लग गई है तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है।
दोस्तों, जब गर्भ में बच्चा होता है तो देखिए पूरे पेट में मतलब घूमता है तो कभी आपको उसकी जो मूवमेंट है ऊपर की तरफ यानी नाभि से ऊपर की तरफ महसूस होगी, कभी आपको दाईं तरफ महसूस होगी, कभी आपको बाईं तरफ। लेकिन अगर आपको, आप जब मतलब खाना खाते हैं या किसी भी समय पर अगर आप नोटिस करेंगे जब आपका बच्चा मूवमेंट ज़्यादा करता है, देखिए कई बच्चे खाना, जैसे आपने खाना खाया तो उसके बाद मूवमेंट करना शुरू करते हैं, अगर आप महसूस करेंगे, देखेंगे उस समय पर अगर आपको ज़्यादातर अपने जो बच्चे की जो मूवमेंट है मतलब नाभि के नीचे वाले हिस्से में महसूस हो रही है, तो यह लक्षण बेटा होने का माना जाता है। इस लक्षण को आपको देखिए कई बारी नोटिस करना चाहिए। छठे सातवें महीने के बाद आप ज़्यादातर मतलब अपने बच्चे की जो मूवमेंट है अगर नाभि के नीचे वाले हिस्से में और नाभि के नीचे हिस्से वाले में भी अगर आपको दाईं तरफ यानी राइट की तरफ उसकी जो मूवमेंट है फील हो रही है, तो ये लक्षण देखिए कहीं ना कहीं बेटा होने का ही माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, देखिए पूरी प्रेगनेंसी के दौरान आपको तीन अल्ट्रासाउंड होते हैं और तीनों ही अल्ट्रासाउंड की जो सोनोग्राफी जो रिपोर्ट होती है उसमें अगर बच्चे की जो हार्ट बीट है पर मिनट में 140 प्लस या 150 प्लस तक, मतलब 150 तक अगर आपको उसकी हार्ट बीट है तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपके बच्चे की जो मूवमेंट है मतलब 140 से प्लस या 150 से भी प्लस है तो ये लक्षण देखिए बेबी गर्ल होने का माना जाता है। दोस्तों, अगर आपको ये मतलब लक्षण अपने अंदर दिखाई दे रहे हैं तो इससे आप अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं कि आपकी होने वाली जो संतान है वो एक लड़का होगा या लड़की होगी। दोस्तों, ये सिर्फ आपकी जिज्ञासा को दूर करने के लिए वीडियो बनाई गई है, तो आप इसको मतलब देखकर कोई गलत कदम बिल्कुल भी ना उठाएं। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।